नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप लोगों को स्वागत है GRAND LEAGUE GURU पे। दोस्तों ये वीडियो बनाने जा रहे हैं स्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग हेवी लॉस में हो, उन लोगों को क्या करना चाहिए उनको सजेशन देने के लिए ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। देखिए पहले बहुत सारे वीडियोज़ में मैंने बहुत कुछ कहा है, लेकिन ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उनके लिए है जो कि मेरा सजेशन सुन के खेलना चाहते हैं उनके लिए, ठीक है। देखिए मैं हमेशा आप लोगों को ये कहता हूँ कि invest less earn more, and मैं आप लोगों को ये कहता हूँ कि घर के पैसों से ज़्यादा दिन तक फैंटेसी नहीं खेला जाता। तो ये दोनों चीज़ आप लोग याद रखिए। एंड इसके बाद मैंने कुछ पोल कराया था कुछ मेरे Telegram channel पे कि लोग कितना लॉस में हैं वो मुझे जानना था, क्योंकि उसके ऊपर मुझे वीडियो बनाना था। उनको अगर सजेशन देना होगा तो कैसे दें, तो इसके ऊपर मैंने वो बनाई हुई थी, डाला हुआ था पोस्ट, एंड वहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है रिस्पॉन्स आए हैं, तो उन सब के लिए ये वीडियो है। तो वीडियो पूरा देखिएगा, I guess आप लोगों को मदद मिलेगी। देखिए पहली बात तो यह है, अगर आप हेवी लॉस में हो, ठीक है, पहले आप अगर हेवी लॉस में हो तो लॉस रोकने की कोशिश कीजिए। लॉस रिकवर करने के लिए जो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपको लॉस, आपका जो लॉस है वो रुक जाना चाहिए, थम जाना चाहिए, लॉस कंट्रोल होना चाहिए, अंडर कंट्रोल। अगर लॉस आ गया, लॉस को पहले रोको, उसके बाद लॉस रिकवर करने की सोचो। यहाँ पे दो तीन तरीके के मुझे लोग मिले। कुछ लोगों का जो लॉस है वो अंडर जो है टेन थाउजेंड है। उन लोगों के लिए फर्स्ट थिंग मैं ये कहना चाहूँगा, आज से अब से आप लोग सिर्फ और सिर्फ फ्री कॉन्टेस्ट खेलोगे। आज से और अब से आज आप लोग सिर्फ free contest, give away contest खेलोगे, घर के पैसों से बिल्कुल भी नहीं खेलोगे, ठीक है। मुझे पता नहीं, बहुत सारे शायद जो फैंटेसी प्लेटफॉर्म है उनको शायद मेरी ये बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन I care for my users and उनके लिए ये बात मैं कहने जा रहा हूँ। आप लोग इतने सारे Telegram channel के साथ जुड़े हुए हो, क्यों हो, क्यों हो? कुछ ना कुछ फ़ायदा तो होना चाहिए। टेलीग्राम वालों के टीम से कितना फ़ायदा होता है आप लोगों को पता है, तो मैं उसके ऊपर कुछ भी कहना नहीं चाहूँगा। बस आप लोगों को ये कहना चाहूँगा कि वो लोग कुछ गिव अवे कराते हैं कॉन्टेस्ट या फ्री कॉन्टेस्ट देते हैं। बहुत सारे एप्लीकेशन के साथ आप लोग जुड़े हुए हो, जहाँ कहीं भी आपको फ्री कॉन्टेस्ट मिलेगा, क्योंकि बहुत सारी जगह पे फ्री कॉन्टेस्ट में काफ़ी बढ़िया अमाउंट दे रहे हैं। फर्स्ट आने पे वहाँ पे वन थाउजेंड टू फाइव थाउजेंड शायद मिलता है, और वो काफ़ी बड़ा अमाउंट है। ऐसा नहीं है फाइव थाउजेंड जो भी पाँच हज़ार लॉस में हो, वो अगर कोई फ्री कॉन्टेस्ट जो पाँच हज़ार जहाँ पे जीतने पे आपको पाँच हज़ार रुपये मिल जाएगा, वो अगर जीत जाते हो तो उसमें आपका लॉस जो है वो रिकवर हो जाएगा। पाँच हज़ार, कुछ लोगों ने मुझे ऐसा कहा कि उनके लिए पाँच हज़ार पाँच लाख के बराबर है, तो ये उन लोगों के लिए है। जिन लोगों का लॉस अंडर टेन थाउजेंड है वो लोग सिर्फ और सिर्फ फ्री कॉन्टेस्ट खेलिए, वहाँ पे आपका जो है खेलना भी हो जाएगा, एंड वहाँ पे अगर जीत गए तो उस पैसों से बाद में आप लोग यहाँ पे बाकी दूसरे जगह पे इन्वेस्ट कर पाओगे या पेड कॉन्टेस्ट खेलोगे। शायद मेरी बात लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जिनको समझ में आ रहा है, जिनको ये लगता है कि भाई ने हम लोगों को कभी भी गलत सलत नहीं रास्ता दिखाया, वो लोग मेरी यह बात माने।
जिन लोगों का लॉस है अंडर टेन थाउजेंड, वो लोग सिर्फ और सिर्फ आज से एक महीने तक फ्री कॉन्टेस्ट खेलते जाए, free contest, give away contest खेलते जाए। लोगों के Telegram channel के साथ जुड़े हुए हो तो कुछ ना कुछ फायदा तो होना चाहिए, फ्री कॉन्टेस्ट खेलो, ठीक है। आपका और ज़्यादा लॉस नहीं होगा, अगर जीत गए तो आपका लॉस रिकवर हो जाएगा ऑलमोस्ट, ठीक है। देन कुछ लोग जो है जिनका लॉस है अंडर वन लाख, जिनका लॉस है अंडर वन लाख, उनको क्या करना चाहिए ये आज से अभी से मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, अगर आपका लॉस है एक लाख के नीचे एंड अगर आप पर मैच तीन सौ रुपये इन्वेस्ट कर पाओगे, तीन सौ रुपये एटलीस्ट तीन सौ रुपये, तो DREAM11 पे एक कॉन्टेस्ट है, DREAM11 पे एक कॉन्टेस्ट है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, वहाँ पे सिंगल टीम से खेलते जाओ, क्योंकि वो अगर जीत गए तो वन पॉइंट फाइव लैक्स मिल जाता है। तो सिर्फ वो कॉन्टेस्ट सिंगल टीम से खेलते जाओ, क्योंकि वहाँ पे अगर टॉप सिक्सटी थ्री पे भी आ गए तो आपको शायद हज़ार ये हज़ार रुपये, शायद दो हज़ार रुपये मिलेगा। टॉप वन फिफ्टी में आ गए तो शायद एक हज़ार या ऐसा कुछ, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन वो काफ़ी बढ़िया कॉन्टेस्ट है। आप लोग वो कॉन्टेस्ट सिंगल टीम से खेलते जाओ जो लोग तीन सौ रुपये इन्वेस्ट कर सकते हो। या दूसरा जो आप कर सकते हो, कोई ऐसा एप्लीकेशन ढूंढो जहाँ पे पंद्रह रुपये, सत्रह रुपये, उन्नीस रुपये, तीस रुपये का GRAND LEAGUE आता है, जहाँ पे टॉप फिफ्टी में आने से या टॉप टू हंड्रेड, टॉप थ्री हंड्रेड पे आने से अच्छा खासा अमाउंट आपको रिटर्न मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप लोग ट्राई करें एंड दिन में सिर्फ दो मैच खेलें, एक या दो मैच, और वो भी पूरा, किसी के ऊपर भरोसा मत करो, जो खुद को लगता है वैसे टीम बनाओ। अगर टीम बनानी नहीं आती, जो लोग GRAND LEAGUE मेगा लीग जीत रहे हैं उनकी टीम देखो, फिर जाके टीम बनाओ, ठीक है। थर्ड एक तो ये वाला कॉन्टेस्ट आप खेलो, लगातार एक महीने खेलो, अगर आप में से कोई दस बंदे भी जीत जाए तो ये वीडियो जिस कारण हम बना रहे हैं वो सफल हो जाएगा। लास्ट एक आ, कुछ बंदे हैं जिनका जो लॉस है मोर देन फाइव लाख है, किसी का अभी तक आज मैंने सुना है एक बंदे का लॉस जो है थर्टी फाइव लैक्स है, थर्टी फाइव लैक्स। उन लोगों को क्या करना चाहिए, पहली बात तो ये है, मैंने उनसे पूछा था कि आप लोगों ने कहाँ पे हारा। पहली बात तो ये है, आप लोग स्मॉल लीग में जो तीन हज़ार रुपये का कॉन्टेस्ट आता है टू नाइन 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 का, वो वाला कॉन्टेस्ट खेल के बहुत ज़्यादा लोग जो है लॉस में हैं। मेरी बात यह है, मेरा कहना यह है, अगर तीन हज़ार रुपये आपको लगाना है तो आप सिंगल टीम के ऊपर क्यों लगाओगे? तीन हज़ार में टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ कॉन्टेस्ट, उसके वहाँ पे दस टीम लगा पाओगे। वहाँ पे अगर एक टीम भी, दो एक टीम भी अगर टॉप फाइव में आ, फिफ्टीन में आ जाता है तो आपका पूरा फंड वापस मिल जाएगा एंड आपका प्रॉफिट भी हो जाएगा, नंबर वन। नंबर टू, वहाँ पे अगर एक टीम भी टॉप सिक्सटी थ्री में आ गया तो आपका आधा, आधे से ज़्यादा पैसा जो है रिटर्न आ जाएगा। उसमें से अगर दो टीम आपका टॉप डेढ़ सौ में आ जाए तब भी आपका वही सेम कंडीशन है। तो आप तीन हज़ार रुपये एक टीम के ऊपर क्यों लगा लगा रहे हो? और सिंगल कॉन्टेस्ट अगर स्मॉल लीग ही खेलना है तो तीन हज़ार रुपये में है, सौ रुपये सौ रुपये का कॉन्टेस्ट नहीं है, एज एन एग्जाम्पल दे रहे हैं, सौ रुपीज़ का तीस कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो अलग अलग टाइम पे, तब भी आपका तीन हज़ार रुपये ही लगेगा और जो क्लीन स्वीप अगर गया तो पूरा पैसा वापस आ जाएगा अगर खेलना ही है। एंड सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप एडिक्टेड हो चुके हो तो एडिक्शन से निकलो, ठीक है। पहली बात तो यह है, लॉस अगर रिकवर करना है तो लॉस होने से रोको, फिर जाके कुछ ऐसा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो जिस कॉन्टेस्ट में आपको जीतने के बाद अच्छा खासा रिटर्न आए। और जो लोग बहुत ज़्यादा हेवी लॉस में हो उनको दो तीन बातें मैं कहना चाहूँगा। पहली बात तो यह है, अगले दस दिन के लिए खेलना बंद करो। सही कह रहा हूँ, अगले दस दिन तक खेलना बंद करो। महीने में देन दस दिन के बाद महीने में सिर्फ दस मैच खेलो। एक महीने में दस मैच खेलने को बोल रहा हूँ भैया, सिर्फ दस मैच खेलो। मिनी grand league ट्राई करो, जैसे वो वाला जो मैंने कहा टू नाइन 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 वाला, या वो भी अगर नहीं खेलना है तो सिंगल टीम से सिंगल टीम से grand league खेलते जाओ। एक एक टीम बनाओ, डेफिनेटली रिस्की वाला टीम होगा, एक टीम बनाओ यूनिक सा रिस्की सा, उस टीम के साथ एक मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो एंड उसके साथ एक मिनी grand league ज्वाइन करो। तो ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये लगेगा दस मैच में, हंड्रेड इंटू दस, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपका इन्वेस्टमेंट आएगा। थाउजेंड रुपीज़ हारोगे, जो लोग ऑलरेडी पाँच लाख से ऊपर हो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। वहाँ पे अगर एक मिनी grand league जीत गए तो आपका जो कॉन्फिडेंस खोया हुआ कॉन्फिडेंस है वो वापस आ जाएगा, फिर जाके आप ट्राई कर सकते हो। लालच को छोड़ो, फर्स्ट थिंग लालच को छोड़ो और जो हारे हो उसको थोड़ा सा दिमाग से निकालो और सिर्फ मेरे कहे, मैं जो कह रहा हूँ अगले एक महीने तक सिर्फ दस मैच खेलो, पर मैच सिर्फ सौ रुपये इन्वेस्टमेंट, दो कॉन्टेस्ट, एक टीम सिंगल टीम से दो कॉन्टेस्ट, एक मेगा लीग में लगाओ, एक नॉर्मल grand league या मिनी grand league में लगाओ और ऐसे दस मैच ही खेलो, उससे ज़्यादा नहीं। और बाकी अगर कहीं पर भी सेकेंड इनिंग्स खेल रहे हो वो बंद करो, कहीं पर रमी खेल रहे हो, लूडो खेल रहे हो वो बंद करो। तो ये जो मैंने कहा है ये फॉलो करते जाओ, आई गेस आपका लॉस कम होगा और अगर एक दिन भी आपकी टीम चली तो आपका कुछ रिफंड भी आ जाएगा। ये एक महीने तक फॉलो करो। आज जो बातें मैंने कही है ये कैसा लगा है कमेंट करके बता सकते हो। उसके बाद आप एक महीने बाद फिर से आपके कमेंट पे वापस आओगे और बोलोगे कि एक महीना मेरे सजेशन के अनुसार खेलने के बाद आपका रिजल्ट क्या हुआ। उसके बाद मुझे अगर लगता है, उसके बाद अगर आपको लगता है कि मेरे सजेशन आपके लिए अच्छा हुआ है अच्छा किया है आप मुझे फॉलो करिएगा, नहीं तो मुझे फॉलो मत करिएगा। लेकिन एक महीना जैसे मैं बोल रहा हूँ, तीनों लोगों को जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही खेलिएगा, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करिएगा। और ये मान के चलो I am hundred percent sure आपका लॉस और ज़्यादा नहीं होगा, लॉस रुक जाएगा और धीरे धीरे आपका प्रॉफिट आना शुरू होगा। एक दिन में आपका ये लॉस नहीं हुआ है, एक दिन में रिकवर नहीं होगा, ये बात मेरी मानो और मैं जैसे बोल रहा हूँ वैसे खेलो। एप्लीकेशन कोई भी हो आपकी मर्जी है, हमारा काम है कुछ एप्लीकेशन को प्रमोट करना तो हम लोग करते हैं, लेकिन जो भी एप्लीकेशन आपको लगे कि आपके लिए बेटर है, आपके इन्वेस्टमेंट के लिए बेटर है, उस एप्लीकेशन में खेलो। फैंटेसी में अगर घर बार बिकवाना नहीं चाहते और अगर बिक गया है उसे वापस लाना चाहते हो तो सेंसिबली खेलो, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करनी पड़ेगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट कर दो एंड प्लीज़ अपने दोस्तों को के साथ शेयर करो। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो प्लीज़। तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting, thank you.